बिहार में दूसरे चरण में पांच लोकसभा सीटों के ऊपर मतदान हुआ। पहले चरण में चार सीटों पर मतदान हुआ था और उसके वोटिंग परसेंटेज से दूसरे चरण के वोटिंग परसेंटेज में कुछ इजाफा जरूर हुआ है, लेकिन निराश करने वाली बात यह है कि दूसरे चरण में जो मतदान हुआ है वो 2019 के मुकाबले कम है। लाख कोशिश चुनाव आयोग की, जिसके जरिए यह अपील की गई लोगों से कि वो घरों के बाहर निकलें और अपने मताधिकार का प्रयोग करें, बावजूद इसके कुछ कमी, कुछ निराशा, हताशा मतदाताओं में दिखाई दी और यही वजह है कि वोटिंग परसेंटेज दूसरे चरण में भी बिहार में गिरता हुआ दिखाई दिया है। चुनाव आयोग की तरफ से ये बात बताई गई कि किस तरह से कुछ शिकायतें मिली थी, समय पर ही उनका निपटारा भी कर लिया गया। इसके अलावा कुछ जगहों पर वीवीपैट बदले गए, ईवीएम बदली गई, मॉक ड्रिल के समय ही कुछ जगहों पर शिकायत मिली थी और उस समय ही वीवीपैट और ईवीएम मशीन को बदल दिया गया था। किसी तरह की कोई बड़ी हिंसा की खबर भी बिहार से नहीं सामने आई। अब जो वोटिंग परसेंटेज है वो कितना रहा और इसके क्या मायने हैं वो भी आपको बताते हैं। देखिए, पहले चरण में जो चार सीटों के ऊपर मतदान किया गया था उसमें जो सीट थी वो औरंगाबाद, गया, नवादा और जमुई थी। इसमें पांच फीसदी कमी दर्ज की गई थी 2019 के मतदान प्रतिशत की तुलना में। अब दूसरे चरण में जो चुनाव हुआ है बिहार के अंदर वो रहा किशनगंज में, कटिहार में, पूर्णिया में, भागलपुर में और बांका में। इन पांच सीटों के ऊपर मतदान हुआ। 2019 की तुलना में तीन दशमलव चार शून्य फीसद कम मतदान हुआ है। 2019 की अगर हम बात करें तो इन्हीं क्षेत्रों में बासठ दशमलव नौ दो फीसद मतदान हुआ था और कल मात्र उनसठ फीसद रहा, उनसठ दशमलव पांच दो फीसद। अब ये निराशा चुनाव के प्रति, मतदान के प्रति क्यों मतदाताओं के अंदर दिखाई दे रही है और ये किस ओर इशारा कर रही है, जरा उसके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। देखिए, कुछ एक्सपर्ट्स ये बताते हैं कि जब मतदान का प्रतिशत गिर जाए तो लोग ये सोचते हैं कि मौजूदा सरकार ठीक काम कर रही है, इसे बदलने की बहुत जरूरत है नहीं, और इसीलिए घरों के बाहर लोग कम निकलते हैं। ऐसा कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है। वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि गर्मी बहुत ज्यादा बढ़ गई है और ये भी एक वजह रही कि लोग घरों के बाहर कम निकले और अपने मताधिकार का कम प्रयोग किया। हालांकि इसके साथ आपको ये भी बताएं कि चुनाव आयोग की तरफ से गर्मी का ख्याल रखने की सारा इंतजाम और सुविधाएं की गई थी। मसलन जितने भी पोलिंग बूथ थे वहां पर पानी की व्यवस्था की गई थी। ज्यादातर जगहों पर हमने शेड देखा था ताकि धूप में खड़े होकर के लंबी लाइन में इंतजार मतदाताओं को ना करना पड़े। तो गर्मी का ख्याल चुनाव आयोग ने तो रखा, लेकिन शायद यही गर्मी लोगों को घरों में कैद रहने को मजबूर भी करती है।
अच्छा, कुछ एक्सपर्ट्स ऐसे भी हैं जिनका ये मानना है कि जितनी बार वोटिंग परसेंटेज में कमी आई है उतनी बार सरकार बदलती भी है। तो मतलब एक तरफ कुछ लोग ये बोल रहे हैं कि ऐसा तब होता है जब सरकार सही काम कर रही है और लोग उसे रिपीट करना चाहते हैं, और वहीं कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनका ये मानना है कि सरकार बदल जाती है अगर वोटिंग परसेंटेज कम होता है। वो साल कौन-कौन से रहे वो भी आपको बताते हैं। पिछले 12 चुनाव की अगर हम बात करें तो 5 चुनाव ऐसे रहे जिसमें वोटिंग परसेंटेज कम रहे हैं लेकिन सरकार बदल गई है। देखिए, 1980 के चुनाव में जो मतदान प्रतिशत था वो कम था, लेकिन जनता पार्टी को हराकर कांग्रेस सरकार में आ गई। अब इसके बाद उन्नीस सौ नवासी की बात कर लेते हैं। उन्नीस सौ नवासी में भी कम प्रतिशत मतदान हुआ, लोग घरों के बाहर कम निकले और उस वक्त कांग्रेस की सरकार चली गई थी। उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे की अगर हम बात करें तो तब भी मतदान प्रतिशत में बहुत ज्यादा गिरावट देखी गई थी और उस वक्त केंद्र में कांग्रेस की हालांकि वापसी हो गई थी। तो ये ट्रेंड किसी एक और ही इशारा कर रहा हो ऐसा नहीं है। अब उन्नीस सौ निन्यानवे की अगर बात करें तो उस समय में मतदान प्रतिशत कम था, लेकिन सत्ता सरकार बचा नहीं पाई और सरकार बदल गई। तो अलग-अलग सालों में जब मतदान प्रतिशत कम रहा है तो ट्रेंड भी बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। तो किसी एक ही तरफ मुहर लग जाए यह भी जरूरी नहीं है। लेकिन दो चरण के चुनाव के बाद अब चुनाव आयोग फिर से इस बात के ऊपर जोर दे रहा है कि बाकी बचे हुए जो राउंड है उसमें लोग घरों के बाहर निकले और मतदान प्रतिशत में सुधार करें।